नमस्कार, मैं चंदन कुमार। आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एक नई बायोग्राफी के साथ आया हूं। बायोग्राफी की इंपॉर्टेंट, रोचक, रोमांटिक के साथ साथ काफी इंटरेस्टेड होने वाली है, इसलिए वीडियो को अगर नए हैं तो चैनल में सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बटन को दबाना ना भूलेंगे ताकि इस तरह की महान पुरुष की बायोग्राफिक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्त, अगर आपने राज बब्बर जी के बारे में कुछ जानकारियां हासिल करने चाहते हैं तो आपने सही वीडियो को सिलेक्ट किया है। दोस्त, आज आपको इस वीडियो के माध्यम से राज बब्बर की पूरी कहानी मिलने वाली है ताकि आपको दूसरे वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो आइए दोस्त, देर न करते हुए मैं ले चलता हूं आपको राज बब्बर जी की पूरी कहानी को बताने की ओर। तो दोस्त, राज बब्बर की अगर कहानी की बात करूं तो जन्म मशहूर अभिनेता और राजनीतिक राज बब्बर का जन्म 23 जून उन्नीस सौ बावन में टुंडला, उत्तर प्रदेश, भारत में हुआ था। पहले यह अभिनेता थे, वर्तमान में यह राजनेता हैं और कांग्रेस पार्टी के सदस्य भी हैं। इनके पिता की नाम की बात करूं तो कुशाल कुमार बब्बर हैं। माता की नाम की बात करूं तो शोभा बब्बर हैं। किशन बब्बर, विनोद बब्बर इनके भाई हैं। अंजू बब्बर इनकी बहन है। इनका विवाह 21 नवंबर 1975 को हुआ था। इनकी दूसरी पत्नी का नाम स्मिता पाटिल है। आर्य बब्बर की बात करूं तो इनका नाम की अगर असलियत नाम की बात करूं तो राज बब्बर ही रह चुके हैं। प्रोफेशनल की बात करूं तो अभिनेता और राजनीतिक दोनों में इन्होंने अपनी कदम आजमाई थी, अपने भाग्य। पार्टी की बात करूं तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी में वर्तमान अभी ये विराजमान है। जन्म स्थान की बात करूं तो टुंडला, उत्तर प्रदेश, भारत में ही इनकी जन्म स्थान है। गृहनगर की बात करूं तो टुंडला, उत्तर प्रदेश, जहां की इनका जन्मभूमि है। पहली डेब्यू फिल्म की बात करूं तो बॉलीवुड फिल्म शारदा उन्नीस सौ इक्यासी में रिलीज हुई फिल्म में इन्होंने अपनी किरदार निभाई थी। पंजाबी फिल्म चन परदेसी उन्नीस सौ अस्सी में रिलीज हुए फिल्मों में इन्होंने अपने किरदार दिए थे। टीवी शो महाभारत उन्नीस सौ अट्ठासी में हुए फिल्म में इन्होंने अपना अभिनय दिए थे। धर्म की बात करूं तो हिंदी, जाति की बात करूं तो अन्य पिछड़ा वर्ग में ये बिलोंग करते थे। वर्तमान पता की बात करूं तो महादेव रोड, नई दिल्ली में इनकी वर्तमान पता है। और अगर ऐसे बात करूं इनकी पढ़ाई के बारे में, मन पसंदीदा अभिनेता के बारे में बात करूं तो दिलीप कुमार और दारा सिंह को ये काफ़ी बेहद पसंद करते थे। राज बब्बर की शिक्षा की बात करूं एक नज़र तो राज बब्बर ने अपने अपनी शुरुआती शिक्षा phase A M inter college Agra से की थी। उसके बाद उन्होंने आगरा कॉलेज उत्तर प्रदेश और national school of drama New Delhi से रंगकला में स्नातक नेशनल ऑफ ड्रामा नई दिल्ली से किया है। राज बब्बर ने अपने करियर की शुरुआत रीना रॉय के साथ बॉलीवुड फिल्म इंसाफ का तराजू में अभिनय किया था और इसमें यह एक बलात्कारी की भूमिका में निभाए थे। बाद में उन्होंने अग्निकाल फिल्म में काम किया जो गुजरात के राजकोट में हुई सच्ची घटनाओं पर आधारित थी। राज बब्बर ने अपने करियर में 200 से प्लस ज़्यादा फिल्मों में कार्य किया है, जिसमें पंजाबी और बॉलीवुड भी शामिल हैं। नमक हलाल और शक्ति जैसी फिल्मों में इनकी काम करने का ऑफर मिला था, मगर किसी वजह से यह ऑफर अमिताभ बच्चन को मिल गया था। आइए दोस्त, एक नज़र डालता हूं इनकी राजनीतिक यात्रा के बारे में। अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को राज बब्बर ने अपनी पहली बार राज्यसभा के लिए गए थे। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में राज बब्बर तेरहवीं लोकसभा के लिए चुने गए। वर्ष 2004 में राज बब्बर चौदहवीं बार लोकसभा के लिए दूसरी बार चुने गए। 10 नवंबर 2009 को राज बब्बर पंद्रहवीं बार लोकसभा के लिए तीसरी बार चुने गए। मार्च 2015 को वह राज्यसभा के लिए चुने गए। राज बब्बर मुलायम सिंह के काफी नजदीक थे। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार मुलायम सिंह ने ही उन्हें राज्यसभा का सांसद बनाया था। बाद में मुलायम सिंह ने ही वर्ष उन्नीस सौ छियानवे के लोकसभा चुनाव में उनको पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के खिलाफ लखनऊ लोक सीट, लोकसभा सीट लड़ने की सलाह दी थी। बताया ज्यादा है कि अमर सिंह की वजह से मुलायम सिंह और बब्बर के बीच दुनिया बढ़ गई थी। वर्ष 2006 में राज बब्बर समाजवादी पार्टी की को छोड़कर छोड़ दिए और दो साल बाद वह कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए थे। और वैसे ही जानकारी आज एक नजर डालता हूं राज बब्बर से जुड़े रोचक जानकारियां। वर्ष 2014 में राज बब्बर ने Hindi TV show Pukar call for the hero में अभिनय किया था और स्वभाव से बहुत अच्छे इंसान हैं, मगर राजनीतिक की दुनिया में यह अपने बयानों से चर्चित रहते हैं। तो दोस्त, ये थी एक झलक राज बब्बर जी की पूरी बायोग्राफिक। तो दोस्त, आपको कैसा लगा ये बायोग्राफिक और आपको कौन से पद में अच्छे लगते हैं, ये राजनेता में या तो राज या अभिनेता में इन्होंने अपने किरदार अच्छे निभाए हैं, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। दोस्त, आशा करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और लगातार ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेगी। आप हमारे चैनल में बने रहेंगे। Thank you for watch my video. आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारे वीडियो में बने रहने के लिए। आगे की बायोग्राफिक भी मैं कोशिश करूंगा बेहद अच्छे और अच्छे लाने के। Thank you for watch my video.